भ्रम से आगे बढ़ते हुए हम राजनीति की बात कर रहे हैं और जैसा कि अभी इन्होंने कहा, सदगुरु जी ने, आचार्य जी, कि जिन्हें वोट चाहिए उन्हें राम का विरोध करने पर, प्राण प्रतिष्ठा का विरोध करने पर तो कम से कम वोट नहीं मिलने वाले हैं। लेकिन Asaduddin Owaisi जैसे नेता हैं, वो ये कहते हैं कि संघ के पास मस्जिदों की पूरी एक लिस्ट तैयार है और एक एक करके वो हमें सबसे किनारे कर देंगे। ये उनके मन का डर है। उन्हें ये डर है कि अयोध्या, अयोध्या के बाद मथुरा, मथुरा काशी, एक एक करके एक पूरी लिस्ट तैयार है।
मैं मीनाक्षी जी कहना चाहूंगा कि कुछ डर अच्छा होता है। ये वो देश है भारत, जब सही रास्ते पे चलता है तो ये देश एपीजे अब्दुल कलाम को राष्ट्रपति बनाता है। ये वो देश है जो अब्दुल कलाम आजाद को शिक्षा मंत्री बनाता है। किंतु हम सबको याद रखना चाहिए, ये वही देश है जब कोई गलत रास्ते जाता है तो उससे रास्ते पर लाना भी जानता है। मैं ओवैसी जी से भी कहना चाहूंगा कि ऐसे समय के अंदर ये इस तरह की बातें करना, जब भारत तेजी से विकास कर रहा है, विश्व के अंदर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ रही है, भारत आज एक आर्थिक इकोनॉमिक पावर बनने जा रहा है, ऐसे के अंदर इस प्रकार के बयान विदेशी षड्यंत्र करने वाले लोगों को हाथों को मजबूत करते हैं।
लेकिन आचार्य जी, आप ये कह रहे हैं कि ये षड्यंत्र है, वो ये कह रहे हैं कि केवल हिंदुओं का उत्थान हो रहा है सरकार में, अल्पसंख्यकों को तो किनारे कर दिया गया है।
और अब देखिए, जिसके आंखों पर चश्मा लगा हुआ हो, मैं आपके सामने खड़ा हूं, मैं जैन परंपरा से आता हूं और मैं आपको निवेदन करूं, मैंने पिछले दिनों अनेक कार्यक्रम किए, मेरे साथ में बौद्ध परंपरा के भी संत थे, मेरे साथ में सिख परंपरा के भी थे। ये अपने आप में इस तरह की बात करना जो है, मैं समझता हूं भारत के अंदर मैं विश्व भर में भ्रमण करता हूं। मैं अमेरिका में एप्पल्स के सीईओ टिम कुक के घर पे एक बैठक थी, मीनाक्षी जी, मैं कहना चाहूंगा बहन हिलेरी क्लिंटन के साथ। उन्होंने मुझसे पूछा कि मुनि जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आने के बाद आप क्या बदलाव महसूस करते हैं? मैंने उस समय जो उत्तर दिया था, आपसे भी कहना चाहूंगा कि देश को जब एक विजनरी नेतृत्व मिलता है, कोई भी समाज या देश हो, वो आगे बढ़ता है। और जब कोई समाज या देश आगे बढ़ता है, ऐसे के अंदर अन्यान्य देश जो हैं, ये एक कोई भी किसी को बढ़ता जब नहीं देखना चाहता है, ऐसे समय के अंदर देशवासियों का ये कर्तव्य होता है कि वो इस तरह की बातों के बहकावे में न आए। और अब वो कालखंड है, ये राम मंदिर का निर्माण जो 22 तारीख को प्रतिष्ठा हो रही है, ये केवल मंदिर का निर्माण नहीं, ये राष्ट्र की एकता के मंदिर का जो है उसका जो है उद्घाटन हो रहा है। और ये राम राज्य के शिलान्यास की आधारशिला उस दिन रखी जा रही है। आने वाला कालखंड हमारे देश के लिए महत्वपूर्ण है और ये भारत देश पूरे विश्व के अंदर एक नया मार्गदर्शन देगा और मानव जाति के हित और कल्याण के लिए योगभूत बनेगा। ऐसे माहौल के अंदर इस प्रकार की बातें शोभा नहीं देती।